नमस्कार, KhabroKiKhabar में आपका स्वागत है। कांग्रेस में अभी एक नया मुहिम चल रहा है और वो है राहुल गांधी को फिर से अध्यक्ष बनाने की। लेकिन राहुल गांधी के नेतृत्व को लेकर सवाल उठ रहे हैं और ये सवाल कांग्रेस के अंदर ही नहीं बल्कि कांग्रेस की सहयोगी पार्टियां भी उठा रही है। कांग्रेस की जो कुछ सहयोगी पार्टियां हैं वो राहुल गांधी की क्षमता के ऊपर सवाल उठा रही है और उसमें महाराष्ट्र की एक बड़ी पार्टी और पुराने कांग्रेसी भी शामिल हैं। शरद पवार की बात कर रहे हैं। शरद पवार एक उलझे हुए नेता हैं और वो नेता जो कभी-कभी जो बोलते हैं उसके मायने होते हैं। शरद पवार ने कांग्रेस में चल रहे अध्यक्ष की दौड़ को लेकर एक बड़ी टिप्पणी की और उस टिप्पणी के बाद कांग्रेस के अंदर और साथ-साथ में महाराष्ट्र के अंदर एक सियासी बहस शुरू हो गई है। शरद पवार ने जब कांग्रेस के अध्यक्षता की बात आई तो उन्होंने राहुल गांधी के एबिलिटी के ऊपर सवाल खड़ा कर दिया। जब उनसे पूछा गया कि राहुल गांधी कांग्रेस और फिर विपक्ष का कमान संभालने के लायक है या नहीं, तो शरद पवार ने कुछ सवाल खड़े कर दिए। उन्होंने राहुल गांधी की क्षमताओं पर सवाल खड़े किए और बोला कि राहुल गांधी में इतनी परिपक्वता नहीं है। राहुल गांधी कांग्रेस के अध्यक्ष, मतलब वो जो कहने का उनका मतलब था वो यही था कि राहुल गांधी अध्यक्ष बनने के काबिल नहीं हैं। लेकिन एक और सवाल उन्होंने खड़ा कर दिया कि कांग्रेस के अंदर सबसे बड़ी समस्या यही है कि कांग्रेस में गांधी नेहरू परिवार के अलावा किसी और के बारे में सोचा नहीं जाता है। हालांकि शरद पवार को इनका अपना अनुभव है और इसलिए उन्होंने ये सवाल भी उठाया, क्योंकि शरद पवार पहले कांग्रेस में ही थे और कांग्रेस के छोड़ने का उनका सबसे बड़ा जो कारण रहा है वो सोनिया गांधी के नेतृत्व को लेकर ही रहा है। जब कांग्रेस में उस समय नेतृत्व की बात चल रही थी तो कई बड़े नेता उस दौड़ में थे, लेकिन जब कांग्रेस के दूसरे कई नेताओं ने गांधी नेहरू परिवार से बाहर किसी और को स्वीकार करना ये बिल्कुल अस्वीकार कर दिया, किसी भी तरह से दूसरे नेता के बारे में जब नहीं सोचना शुरू किए तो शरद पवार जैसे नेताओं ने सोचा कि अब पार्टी से अलग होना ही सही होगा। इसलिए उनका पुराना अनुभव है कि कांग्रेस किसी भी बदतर से बदतर स्थिति में भी रहेगी तो वहां गांधी नेहरू परिवार से बाहर किसी को कमान सौंपना मुश्किल हो जाएगा। और इसलिए इन्होंने दो बड़ी बातें कही, एक तो राहुल गांधी की क्षमता को लेकर और दूसरे गांधी नेहरू परिवार पर जो कांग्रेस के ऊपर कब्जा है उसको लेकर। और इन दोनों बातों से सबसे ज्यादा प्रभावित महाराष्ट्र की Maha Vikas Aghadi की सरकार हो रही है, क्योंकि वहां पर कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना तीनों मिलकर सरकार चला रहे हैं। और शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray जब से मुख्यमंत्री बने हैं तब से उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती तीनों पार्टियों के बीच सामंजस्य को लेकर रहा है। वो हमेशा राज्य के शासन से ज्यादा पार्टियों के बीच के कोऑर्डिनेशन पर ध्यान देते रहे हैं। कभी एनसीपी और कांग्रेस के बीच खींचतान हो तो कभी कांग्रेस शिवसेना के बीच खींचतान हो। ये स्थितियां हर कुछ समय के बाद उभरकर सामने आती है। अगर अभी की बात करें तो एक बड़ी Controversy जो हुई शिवसेना और कांग्रेस के बीच, उसको लेकर पहले ही शिवसेना परेशान थी। ये बात हो रही थी बीएमसी के चुनाव को लेकर। जब बीएमसी के चुनाव के लिए शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray ने ये बात कही कि हम जो अभी कोलिशन है Maha Vikas Aghadi की, वही गठबंधन बीएमसी का चुनाव साथ में लड़ेगी। शिवसेना प्रमुख ने तो ये बात कह दी, लेकिन कांग्रेस को ये बात रास नहीं आई, क्योंकि कांग्रेस पहले ही ये सोच रखी थी कि बीएमसी के चुनाव में शिवसेना का साथ लेना है या नहीं लेना है। अगर लेना भी है तो वो उस समय डिसाइड किया जाएगा, अभी से ये भ्रम की स्थिति पैदा नहीं करनी चाहिए। इसलिए जैसे ही Uddhav Thackeray ने बीएमसी चुनाव को लेकर अपनी स्ट्रेटजी बताई, वैसे ही कांग्रेस की तरफ से ये बयान जारी हो गया कि बीएमसी के चुनाव में कांग्रेस अकेले लड़ेगी, शिवसेना के साथ मिलकर चुनाव नहीं लड़ेगी। ये Uddhav Thackeray के लिए बेइज्जती जैसी थी, क्योंकि वहां पर तीन पार्टियों की सरकार है और Uddhav Thackeray इस बात की उम्मीद में रहते हैं, वो हमेशा ये सोचते रहते हैं कि किसी भी तरह से कांग्रेस और एनसीपी के नेता उनका विरोध न करें। बाद में अगर बंद कमरे में जो भी बेइज्जती करनी है वो कर लें, लेकिन बाहर में स्टेटमेंट देकर ऐसा एक पैदा ना करे Controversy जिससे कि लोगों को ये लगने लगे कि शिवसेना प्रमुख मुख्यमंत्री तो बन गए हैं लेकिन उनकी औकात दो कौड़ी की है। तो उस मामले को अभी ठंडा होना बाकी ही था कि अभी शरद पवार ने एक और मामला गर्म कर दिया और राहुल गांधी को लेकर कड़ी टिप्पणी कर दी, जिसके बाद कांग्रेस की तरफ से भी प्रतिक्रिया आना जरूरी था। कांग्रेस की तरफ से ये बार-बार बोला गया कि ये इंटरनल मामला है और जो कांग्रेस के अंदर इंटरनल डेमोक्रेसी है वो कुछ और जो पार्टियां हैं उससे बेहतर है। हालांकि शरद पवार की पार्टी भी उसी तरह की है जैसे कांग्रेस है। कांग्रेस में जिस तरह से एक परिवार विशेष को सब कुछ दिया जाता है, उसी तरह से शरद पवार के एनसीपी में भी वही व्यवस्था है। एनसीपी प्रमुख शरद पवार अब खुद ही पार्टी के कमान संभाले हुए हैं। उनके भतीजे अजीत पवार उप मुख्यमंत्री हैं। उसके साथ साथ सुप्रिया सुले से लेकर जो पवार फैमिली के दूसरे लोग भी हैं उस पार्टी में अहम भूमिका में रहते हैं। लेकिन शरद पवार ने गांधी नेहरू परिवार की बात करके कांग्रेस के इंटरनल जो डेमोक्रेसी है उसकी बात करके एक नया सवाल खड़ा किया और यही कारण है कि दोनों पार्टियों के बीच तनाव बढ़ना शुरू हो गया। आखिरकार शरद पवार ने ऐसी बातें क्यों कही, उसके पीछे भी कुछ कारण है, क्योंकि अभी के दौर में एनसीपी को सबसे ज्यादा कांग्रेस के साथ मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, चाहे एमएलसी का चुनाव हो या उससे पहले कांग्रेस और एनसीपी के बीच महाराष्ट्र में जो गठबंधन हुई और उस गठबंधन के बाद जो सत्ता में भागीदारी हुई उसे लेकर कांग्रेस ने कई बार एनसीपी प्रमुख शरद पवार के खिलाफ बात कही है। अशोक चौहान, Prithviraj Chavan जैसे नेताओं ने भी बार-बार ये कहा कि एनसीपी वहां के सारे प्रमुख मंत्रालयों पर कब्जा किए हुए है और इसके अलावा जो महाराष्ट्र में किसी भी तरह का डिसीजन लिया जाता है और सरकार जो डिसीजन लेती है उसमें कांग्रेस को शामिल नहीं किया जाता है। और इस सवाल के बाद एनसीपी और शिवसेना के बीच कई दौर की बैठकें भी हुई थी, लेकिन अभी ये खुन्नस शरद पवार के अंदर बरकरार है और वो किसी तरह से इस विवाद को और आगे बढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने एक और संकेत दिया है अपने उस इंटरव्यू के दौरान जब उनके जो अन्य उत्तराधिकारियों के साथ-साथ सुप्रिया सुले की बात कही गई तो सुप्रिया सुले को लेकर वो कंफ्यूज हो गए। उन्हें लगने लगा कि अगर सुप्रिया सुले को जे प्रश्न पूछा गया है कि सुप्रिया सुले क्या आगे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बनेगी, तो उस पर इनको लगने लगा कि अगर सीधा जवाब देते हैं तो फिर दिक्कतें पैदा होगी और अजीत पवार फिर से विरोध कर सकते हैं। लेकिन जो संकेत उन्होंने दिया वो अजीत पवार के लिए भी शुभ संकेत नहीं माना जाता है। उन्होंने स्पष्ट तौर पर तो नहीं कहा, लेकिन अजीत पवार के समकक्ष दो और नेताओं को खड़ा कर दिया और सुप्रिया सुले को केंद्रीय राजनीति में सक्रिय रहने की बात कह दी। इसका मतलब है कि वो नहीं चाहते हैं कि वो अपने स्तर पर अजीत पवार को अपना महाराष्ट्र में अपना उत्तराधिकारी सौंपे और दूसरी तरफ सुप्रिया सुले को केंद्र में ला लें। ये स्थिति भी अस्पष्ट है और इसीलिए वो दो तरह के दरवाजे खोलने की कोशिश में लगे रहते हैं। अगर केंद्र में उनको अपनी बेटी को सेट करना है तो उसके लिए एक दरवाजा एनडीए में वापस जाने का भी है, एनडीए में भी जा सकते हैं। और उसके अलावा अगर राज्य में किसी एक को उत्तराधिकारी बनाना है तो उसके लिए भी वो ऐसी बातें नहीं कर सकते जिससे दूसरे नेता नाराज हों। तो इसलिए उन्होंने अजीत पवार के साथ-साथ धनंजय मुंडे और जयंत पाटिल का भी नाम लिया कि जो प्रदेश की राजनीति है उसमें एनसीपी के पास अजीत पवार, धनंजय मुंडे और जयंत पाटिल जैसे नेता हैं जो उनके बाद महाराष्ट्र की कमान संभाल सकते हैं। जबकि सुप्रिया सुले केंद्र की राजनीति करती आई है और वो केंद्र में ही राजनीति करेगी, वो महाराष्ट्र की राजनीति में ज्यादा इन्वॉल्व नहीं होगी। लेकिन यही बात उन्होंने जो कही उसके मायने अलग-अलग निकाले जा रहे हैं कि क्या सुप्रिया सुले को केंद्र में सेट करने के लिए शरद पवार ने पहले एक आधार बना दिया और इसीलिए राहुल गांधी के नेतृत्व क्षमता के ऊपर सवाल उठा दिया ताकि आगे जो कांग्रेस दबाव में रहे और दूसरी तरफ अगर उन्हें एनडीए में जाना हो तो उसके लिए भी दरवाजा खुला रहे। वो समय-समय पर इस बात का संकेत देते हैं कि 2024 के चुनाव से पहले ही कैसे वो एनडीए में भी जा सकते हैं या फिर कांग्रेस के जो यूपीए में रहें तो उनका दबदबा बने रहे। तो ये दोनों संकेत के अलावा जो प्रदेश की राजनीति में उन्होंने अजीत पवार को एक छत्र पवार परिवार का वारिस नहीं बनाकर उनके ऊपर भी अंकुश लगाने की कोशिश की, जिससे महाराष्ट्र की राजनीति में एक बार फिर से विवाद पैदा हो गया है और शिवसेना के अंदर इसको लेकर हलचल मची हुई है। शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray अब घबराए हुए हैं कि कांग्रेस और एनसीपी के बीच जो ये विवाद चल रहा है और एनसीपी के अंदर जो नेतृत्व को लेकर गुट बने हुए हैं उसका असर क्या होगा। क्या अगले एक आध साल के अंदर जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेताओं ने भविष्यवाणी की थी कि 3 से 5 महीने में Uddhav Thackeray की सरकार गिर जाएगी, वो भविष्यवाणी क्या सही होने वाला है? और इसलिए शिवसेना के अंदर बिल्कुल खलबली मची हुई है इस Controversy के बाद कि शरद पवार और कांग्रेस के बीच जो इस तरह का विवाद पैदा हुआ है उसका असर आगे क्या होने वाला है और कांग्रेस और शिवसेना जो अभी तक एक दूसरे के आमने सामने खड़े थे, अब क्या एक प्लेटफॉर्म पे आएंगे और एनसीपी दूसरी तरफ जाएगी? ये स्थितियां अभी स्पष्ट नहीं हो पाई है, लेकिन फिर भी महाराष्ट्र की सियासत में एक नए समीकरण की संभावनाएं दिखाई पड़ रही है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।